हेलो एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ Dahi Tadka Sandwich. यह सैंडविच टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी है। इस सैंडविच को आप वेट लॉस में बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हंग कर्ड बना लेंगे। सिंपली एक बोल के ऊपर छन्नी रख देंगे और इस छन्नी में 1/2 कप दही ऐड करेंगे। सो बेसिकली जो दही में पानी इसे हमें अलग करना है। अगर आप इसे इस तरीके से डायरेक्टली छन्नी के ऊपर रखेंगे तो जो हंग कर्ड बनेगा उसका टेक्सचर थोड़ा मेयोनीज जैसा होगा। अगर आप इसे और ज़्यादा ड्राई करना चाहते हैं तो आप इसे मलमल कपड़े में बांध कर रख सकते हैं। अब इसे हम इस तरीके से 1-2 घंटे के लिए साइड में रख देंगे ताकि जो पानी है वो अलग हो जाए। कोशिश करिएगा इसे फ्रिज में रख दीजिएगा, जिससे जो इसका टेक्सचर है दही का बहुत बढ़िया आएगा। अगर आप इसे रात भर के लिए फ्रिज में रख देंगे तो अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और ये देखिए, इसे मैंने 2 घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। दही काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो गया है और इस तरीके से रखने से ना इसकी खटास भी कम हो जाती है। चलिए अब इसे फटाफट से सैंडविच बना लेते हैं। इस दही को एक बोल में ले लेंगे। ये देखिए, मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ। ये बिल्कुल बढ़िया गाढ़ा हो गया है, बिल्कुल मेयोनीज़ की तरह हो गया है ये। और इसका सैंडविच बहुत ही टेस्टी बनता है, प्लस हेल्दी भी है। सो हमारा हंग कर्ड बिल्कुल रेडी है। अब इसमें फटाफट से कुछ सब्जियां ऐड कर लेते हैं। सो मैंने यहाँ पे लिया 1/4 कप बारीक कटा हुआ गाजर, 1/4 कप बारीक कटा हुआ प्याज, 1/4 कप मैंने यहाँ पे हरी शिमला मिर्च और 1/4 कप मैंने यहाँ पे लाल शिमला मिर्च लिया है। आप चाहें तो इसमें टमाटर भी ऐड कर सकते हैं, टमाटर के बीज को निकाल दीजिएगा। अब इन सारी सब्जियों को हम बोल में डाल देंगे। आप इसमें सब्जियां अपनी पसंद की ऐड कर सकते हैं। सब्जियां जितनी ज़्यादा ऐड करेंगे ना, ये सैंडविच उतना अच्छा लगेगा खाने में। इसमें हम थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती ऐड करेंगे, 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च ना ऐड करें। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। आप चाहें तो दही की खटास को बैलेंस करने के लिए इसमें थोड़ा सा पिसा हुआ चीनी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें 1/4 चम्मच भुना जीरा पाउडर ऐड करेंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसके फ्लेवर्स को बढ़ाने के लिए इसमें मिक्स्ड हर्ब्स ऐड कर सकते हैं या फिर Chilli Flakes ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो इसमें स्वीट कॉर्न भी ऐड कर सकते हैं। और इसी के साथ हमारी सैंडविच की स्टफिंग बिल्कुल रेडी है। अब इससे फटाफट से सैंडविच बना लेंगे। सो मैंने यहाँ पे 4 ब्रेड की स्लाइसेस ली हैं। मैंने यहाँ पे ब्राउन ब्रेड लिया है। अब इसके ऊपर ये जो हमने स्टफिंग बनाई है ना, इसे रख देंगे और अच्छे से ब्रेड के ऊपर फैला देंगे। इतनी स्टफिंग के साथ आप 2 से 3 सैंडविच आराम से बना सकते हैं। स्टफिंग रखने के बाद मैं इसके ऊपर थोड़ा सा Chilli Flakes स्प्रिंकल कर रही हूँ, यह बिल्कुल ऑप्शनल है। अब इसे हम दूसरी ब्रेड से कवर कर देंगे। अब इस सैंडविच को हम सेकने के लिए एक तड़का लगाएंगे जिससे इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा। तवे पर मीडियम फ्लेम पर एक लोहे का तवा रख देंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा घी डालकर तवे पर फैला देंगे। घी हल्का गर्म हो गया। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा राई छिड़क देंगे।
और थोड़े कड़ी पत्ता रख देंगे इसके ऊपर। कड़ी पत्ता ना हो तो स्किप कर दें। अब इसके ऊपर सैंडविच रख देंगे और इसे हम नीचे साइड से क्रिस्पी होने तक सेकने देंगे। बहुत धीमी आंच पे नहीं सेकिएगा इसे, बस हमें फटाफट से जो ब्रेड की स्लाइस है ना उसे क्रिस्पी कर लेना है। जब सैंडविच नीचे साइड से हल्का क्रिस्पी हो जाएगा तो इसकी दूसरी साइड पे भी थोड़ा सा घी लगा देंगे। आप चाहें तो इसे बिना घी के बना सकते हैं। घी लगाने के बाद इसे हम पलट लेंगे और दूसरी साइड से भी क्रिस्पी होने तक इसे हम सेक लेंगे। ये देखिए सैंडविच कितना बढ़िया कलर आया है। वैसे हम दूसरी साइड से भी एक मिनट के लिए और सेक लेंगे। और इसी के साथ सैंडविच दोनों साइड से अच्छे से सिक गया है। अब इसे हम तवे से उतार लेंगे। अब इस सैंडविच को कट कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी बनता है सैंडविच, प्लस ये हेल्दी भी है। हंग कर बनाने में समय लगता है, बाकी इसके बाद ये बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। और ये देखिए हमारा कलरफुल Dahi Tadka Sandwich बिल्कुल रेडी है। बिना किसी चटनी की आप इसे ऐसे ही सर्व करिए, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। अगर आपको recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।